हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर और आज हम पढ़ेंगे जो हमने पढ़ा था उसका लेवल वन पढ़ेंगे, फिर लेवल टू पढ़ेंगे, फिर ऐसा क्वेश्चन पढ़ेंगे जो पेपर में आ चुका है। तो चलिए लेवल वन से शुरू करते हैं। पहला है, इसमें सिर्फ एक ही आंसर सही है, वो हमें बताना है कि कौन सा है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट यहाँ पे है, ठीक है। देखिए which is the greatest number, यानी कि सबसे बड़ा नंबर यहाँ पे कौन सा है। तो मैंने आपको बताया था कि हम सबसे पहले देखते हैं हंड्रेड प्लेस, ठीक है ना। तो वंस टेंस हंड्रेड प्लेस, तो हंड्रेड प्लेस पे जो नंबर सबसे बड़ा होगा वही आपका नंबर। देखिए यहाँ पे हंड्रेड प्लेस पे सिक्स है, यहाँ पे फोर है, यहाँ पे एट है, यहाँ पे सेवन है। तो सबसे बड़ा नंबर कौन सा है हंड्रेड प्लेस पे एट, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी eight hundred sixty one, ठीक है ना। एट हंड्रेड सिक्सटी वन है तो ये सबसे बड़ा है। चलिए आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे, which of the following number has four in the tens place. Tens place कौन सा होता है? पहले वंस होता है फिर टेंस होता है। तो टेंस प्लेस पे कहाँ पे है आपका फोर, ये है आपका ऑप्शन नंबर डी पे। और जो यहाँ पे फोर है ये आपका हंड्रेड प्लेस पे है, ये भी हंड्रेड प्लेस पे और ये वंस प्लेस पे है। तो क्वेश्चन आपसे पूछा था टेंस प्लेस पे, तो टेंस प्लेस पे सिर्फ कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर डी में। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं। यहाँ पे कौन सा नंबर बनेगा, तो हम इसको गिनना शुरू करते हैं। One two three four five six seven eight, यहाँ पे एट लिखेंगे। यहाँ पे कितने, वन टू थ्री, यहाँ पे थ्री लिखेंगे। यहाँ पे लिखेंगे one two three four five, तो फाइव हंड्रेड थर्टी एट लिखेंगे। तो इसका आंसर हो जाएगा option number A five hundred thirty eight. Question number four, question four क्या है, यहाँ पे हमें नेक्स्ट नंबर पता करना है कि क्या होगा। तो टू हंड्रेड में देखिए प्लस फाइव ऐड और two hundred five, two hundred ten, two hundred fifteen, two hundred twenty, तो इसका आंसर हो जाएगा option number D two hundred twenty. Question number five है, यहाँ पे टू का हमें प्लेस वैल्यू बताना है। तो देखिए टू लिखिए, टू के बाद कितना नंबर है, सिर्फ एक नंबर है। इसके राइट साइड में कितना सेवन है, तो एक ही डिजिट है तो एक ज़ीरो लगा देंगे, तो कितना हो जाएगा इसका place value twenty. Question number six, question number six क्या है, यहाँ पे हमें क्या करना है, which number is the six from the right. देखिए जब आप बैठे हुए हैं तो आपका राइट हैंड इधर है और आपका लेफ्ट हैंड इधर है, ठीक है। तो राइट से सिक्स, तो सिक्स गिन लेंगे, one two three four five six, तो सिक्स पे क्या है नाइन, तो इसका आंसर हो जाएगा option number A nine. Question number seven, Sunita wrote a number on the black board as shown. तो सुनीता ने एक नंबर लिखा एट, फिर खाली जगह छोड़ दिया बॉक्स में और नाइन लिखा। फिर क्वेश्चन ये कह रहा है कि यहाँ पे मैं ऐसा कौन सा नंबर लिखें इन चारों ऑप्शंस में से कि जो नंबर बने वो सबसे स्मॉलेस्ट नंबर बने। तो सबसे छोटा नंबर यहाँ पे कौन सा है, ज़ीरो, तो इसका आंसर हो जाएगा ज़ीरो, तो नंबर बनेगा एट ज़ीरो नाइन, ठीक है। चलिए question number eight, find the number with eight in the hundred place six and ones place seven. देखिए वंस प्लेस पे सेवन होना चाहिए, तो वंस प्लेस पे सेवन कहाँ कहाँ पे, एक तो यहाँ पे है और एक तो यहाँ पे है, ठीक। तो ये दोनों ऑप्शन वैसे ही गलत हो गए। फिर लिखा है सिक्स एट हंड्रेड प्लेस पे होना चाहिए और सिक्स आपका होना चाहिए एक मिनट यहाँ पे क्वेश्चन देखिए जरा क्या लिखा है, find a number with eight as hundred place. तो हंड्रेड प्लेस पे क्या होना चाहिए, एट। तो हंड्रेड प्लेस पे एट कहाँ पे, एक यहाँ पे है और एक यहाँ पे है, ठीक। सिक्स इन वंस प्लेस, तो सिक्स वंस प्लेस पे होना चाहिए। तो देखिए ये दोनों तो ऑप्शन बी और सी खत्म हो गए। वंस प्लेस पे सिक्स होना चाहिए, तो वंस प्लेस पे सिक्स कहाँ पे है, यहाँ पे है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और साथ ही साथ क्या लिखा है, टेंस प्लेस पे सेवन होना चाहिए, तो सेवन है ही यहाँ पे टेंस प्लेस पे, तो इसका आंसर हो जाएगा option number D. Nine number question है, फोर डिजिट नंबर यहाँ पे क्या है, स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर। तो देखिए जब भी स्मॉलेस्ट नंबर लिखते हैं तो चार आप ऐसे बना लीजिए, वन टू थ्री फोर, ठीक है। स्मॉलेस्ट में यहाँ पे वन लिखिए और कितना खाली जगह है, तीन, एक दो तीन जीरो लगा दी, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C one thousand. Question number ten, which number is ten more than five six seven. तो कौन सा ऐसा नंबर है जो फाइव हंड्रेड सिक्सटी सेवन से दस ज़्यादा है, तो दस आप इसी में ऐड कर लीजिए, सेवन सिक्स वन सेवन और ये हो जाएगा five, five hundred seventy seven, तो इसका आंसर हो जाएगा option number B. Question number eleven, find the predecessor of, predecessor का मतलब ये है कि यहाँ पे आ, इसके पहले नंबर क्या आएगा, तो वन एक दो तीन चार पाँच लिखा हुआ, इसमें से वन माइनस कर लीजिए इसका पहला नंबर, तो देखिए यहाँ पे हो जाएगा टेन, टेन में से वन जाएगा नाइन, और यहाँ पे क्या हो जाएगा नाइन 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 नाइन, तो एक दो तीन चार, ठीक है, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा nine nine nine, option number A. Write the numeral represent eight hundred plus nine, तो एट हंड्रेड आप ऐसे कर लीजिए, प्लस नाइन को ऐड कर लीजिए, तो यहाँ पे आ जाएगा नाइन में जीरो ऐड करेंगे तो नाइन आएगा, जीरो यहाँ पे एट, तो इसका आंसर हो जाएगा eight zero nine, option number D. Question number thirteen, which number is one thousand less than two five two zero two thousand fifty. तो टू थाउजेंड फिफ्टी में से अगर वन थाउजेंड हम माइनस कर देंगे तो ये भी लिख लेते हैं, ठीक है ना। देखिए ज़ीरो, ज़ीरो में से फाइव जाएगा तो फाइव बचेगा, ठीक है, यहाँ पे जीरो में से जीरो, टू में से वन जाएगा वन, तो कितना आएगा वन जीरो फाइव जीरो, तो इसका आंसर हो जाएगा option number D. Question number fifteen क्या कह रहा है, which number is four nine three eight at the highest place value. देखिए हाईएस्ट प्लेस वैल्यू कौन सा है यहाँ पे, जो नंबर सबसे लेफ्ट साइड में लिखा है यानी कि फोर, क्यों, क्योंकि फोर किस प्लेस पे लिखा है, थाउजेंड प्लेस पे, तो इसकी प्लेस वैल्यू सबसे ज़्यादा होगी, तो इसका आंसर हो जाएगा option number B. Fifteen number question है, what is the smallest three digit number that can be formed using three zero and six. तो देखिए स्मॉलेस्ट नंबर जब हम बनाते हैं तो सबसे पहले क्या लिखते हैं, पहले सबसे छोटा नंबर लिखते हैं थ्री, फिर उसके बाद जीरो, फिर इसके बाद लिखते हैं सिक्स। और आप क्या करेंगे, सब पहले जीरो लिखेंगे फिर लिखेंगे थ्री सिक्स। तो देखिए जीरो अगर इधर आप लिख देंगे सबसे लेफ्ट में तो ये सिर्फ दो डिजिट का नंबर हो जाएगा, सिर्फ थर्टी सिक्स, लेकिन आपको कितना लिखना है, थ्री डिजिट का नंबर लिखना है। तो यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा, तो यहाँ पे देखिए थ्री जीरो सिक्स इसका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या है, यहाँ पे आपको बताना है ग्रेटेस्ट नंबर बनाना है कि सिक्स जीरो और थ्री से कौन सा ग्रेटेस्ट नंबर बनेगा। तो देखिए जब भी ग्रेटेस्ट नंबर आपसे पूछा जाए तो आप इसको डिक्रीजिंग ऑर्डर में लीजिए। सबसे बड़ा नंबर इसमें क्या है सिक्स, उसके बाद थ्री, फिर जीरो, तो इसका आंसर बनेगा six hundred thirty.
अगला क्वेश्चन है आपके सामने, कौन सा इसमें करेक्ट एक्सपेंडेड फॉर्म दे रखा है, तो ये है आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। देखिए सिक्स यहाँ पे किस प्लेस पे है, टेंस प्लेस पे, तो यहाँ पे सिक्स और एक ज़ीरो होना चाहिए, ना कि दो ज़ीरो, ठीक है। तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। चलिए ये आपका एक सही एक्सपेंडेड फॉर्म लिखा हुआ है, बाकी ये तीनों के तीनों गलत हैं। Question number eighteen, what is the more than six more than hundred, तो हंड्रेड इसमें सिक्स आप ऐड कर दीजिए तो कितना आ जाएगा वन जीरो सिक्स, तो इसका आंसर हो जाएगा one zero six, option number B. Question number nineteen, which symbol should be written in the box to make the number sentence correct, कौन सा करेक्ट है। देखिए तो इसमें देखिए एट थाउजेंड है और ये फाइव थाउजेंड है, तो बड़ा कौन है, एट थाउजेंड वाला, तो इधर आपका साइन लग जाएगा, यानी कि option number B. Twenty number question क्या है, इसमें स्टेटमेंट कौन सा सही है ये आपको बताना है। तो देखिए यहाँ पे लिखा है थ्री हंड्रेड ट्वेंटी वन और टू हंड्रेड थर्टी फाइव, तो ये आपका गलत है, ठीक है ना, इसमें इधर साइन होना चाहिए था। फोर हंड्रेड ट्वेंटी और फाइव हंड्रेड टेन में साइन इधर होना चाहिए क्योंकि फाइव हंड्रेड टेन बड़ा है, और इधर साइन इधर होना चाहिए क्योंकि सेवन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव है, और यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर डी है ये आपका सही है, क्यों, क्योंकि एट हंड्रेड ट्वेंटी सेवन बड़ा है किससे, सिक्स हंड्रेड थर्टी नाइन से। चलिए यहाँ पे आते हैं, क्वेश्चन क्या कह रहा है, who holding the card the odd number. Odd number क्या होता है, देखिए दोस्तों किसी भी नंबर के वंस प्लेस पे अगर क्या आता है one three five seven nine, इन पांच नंबर में से कोई भी नंबर वंस प्लेस पे आता है तो उसे हम ऑड कहते हैं। देखिए तो यहाँ पे देखिए ऑड यहाँ पे है समिता, शमिता के देखिए इसके वंस प्लेस पे क्या है, नाइन है, तो नाइन देखिए यहाँ पे है, तो नाइन अगर किसी भी वंस प्लेस पे आता है तो नंबर ऑड होता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, शमिता। चलिए question number twenty two, what is the difference of the place value two and four. देखिए फोर का टू का प्लेस वैल्यू क्या होगा, टू लिखेंगे, टू के बाद कितना नंबर है वन टू, तो दो जीरो लगा देंगे। फोर का प्लेस वैल्यू क्या होगा, फोर, क्योंकि उसके बाद कोई नंबर आपका नहीं लिखा गया है, तो टू हंड्रेड में से फोर माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा वन नाइन्टी सिक्स, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, यहाँ पे देखिए क्या लिखा है कि अगर कोई मैन है तो मैन के लिए नाइन नंबर यूज़ किया गया है, वुमेन के लिए सिक्स और बॉय के लिए थ्री, तो यहाँ पे वुमेन के लिए क्या यूज़ किया गया है सिक्स और बॉय के लिए थ्री और मैन के लिए नाइन, तो क्या बनेगा नंबर सिक्स थ्री नाइन, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C six three six three nine होगा, ठीक है ना, six three nine option number D. चलिए question number twenty four, which of the following the same the nine thousand and ninety nine, तो नाइन थाउजेंड नाइन्टी नाइन आपका क्या कहाँ लिखा हुआ है, ये लिखा ऑप्शन नंबर ए में। How is there thousand and fifteen written in numerals, ठीक है, तो three thousand and fifteen, three thousand and fifteen कहाँ पे लिखा हुआ है, लिखा हुआ ऑप्शन नंबर ए में।
अब देखिए नंबर लाइन में हमें यहाँ बताना है, ये आज का लास्ट क्वेश्चन है। देखिए eight hundred fifteen, eight hundred, देखिए ये टेन टेन का गैप है, ठीक है, फिर यहाँ पे टेन का गैप है, लेकिन ये बीचों बीच में है, तो यहाँ पे क्या आएगा एट हंड्रेड थर्टी, ठीक है ना, तो eight hundred thirty option number C, ठीक है। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो आप कमेंट में लिख के बताइएगा। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। और इसके बाद जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे लेवल टू, लेवल टू जो इसका होता है, ठीक है ना, टैलेंट एंड Olympiad का, ब्रेन बी बी एम ए का, ठीक है। तो उसके बाद हम लेवल टू के क्वेश्चन पढ़ेंगे, उसके बाद वो क्वेश्चन पढ़ेंगे जो पेपर में आए हुए हैं। तो तीन वीडियो आएगी एक चैप्टर में, ठीक है ना, ठीक है ना, चार वीडियो आएगी एक चैप्टर में। चलिए तो यहाँ पे मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।